जय श्री कृष्णा, राधे राधे। मैं हूं आपकी दीपशिखा और आप देख रहे हैं Deepshikha's lifestyle Decoration. आज की वीडियो को ना एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आज की वीडियो होगी सबसे सस्ती और सबसे अच्छी, जिसको हम मल्टीपर्पज़ यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह की जो भी कलर की शीशी खाली हो चुकी है ना, उनको फटाफट से लेके बैठ जाइए, साफ़ कर लीजिए और उसको अच्छे से सुखा लीजिए। जैसे कि मैंने ये लेके रख ली हैं, कुछ साफ़ कर ली हैं, कुछ अभी करनी बाकी हैं। अब क्या है कि पहले एक वॉल पुट्टी का डो बना लेते हैं। तो देखिए, वॉल पुट्टी ही ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश कीजिए यूज़ करने की, क्योंकि ये पड़ती है बहुत ही सस्ती। पैंतीस रुपये का एक किलो का आपको जो है पैकेट मिल जाएगा और उस एक किलो में आपके सारे जन्माष्टमी के जो क्राफ्ट हैं वो बनके तैयार हो जाएंगे, वो भी पूरी मजबूती के साथ, जो देखने में लगेंगे कि आपने घर पे नहीं बनाए हैं, कहीं बाहर से ही खरीद कर लाए हैं। तो ये देखिए, सिर्फ पानी मिलाया था वॉल पुट्टी के पाउडर में और ये हमारा जो वॉल पुट्टी का डो है बहुत ही सॉफ्ट सा अच्छा सा बनके तैयार हो गया है। हाथों में कोई भी मॉइस्चराइज़र लगाने के बाद ही वॉल पुट्टी पर काम करना है। कोई भी चिकनी चीज़ जो है उसके ऊपर आप वॉल पुट्टी को इस तरह से कॉइल बनाएंगे ना, तो वो आपको आसानी से बनके तैयार हो जाएंगे। अब जो हमारी कलर की शीशी है उसके ऊपर आपको मोटा कॉइल लगाना है और उसको इस तरह से जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं ना, उसी प्रकार से ही एडजस्ट करते रहना है। तो जो मटकी है ना भाई, बहुत ही सुंदर बनके तैयार हो जाएगी। और हाथों से आपको उसको फिनिशिंग देनी है और उसको पूरा कवर अप करना है। अब जब ये पूरा मटकी का शेप आ जाएगा ना, तो आपको ये शीशी जो है ना सीधी नहीं उल्टी रखनी है, क्योंकि वॉल पुट्टी जैसे जैसे थोड़ा थोड़ा ड्राई होगा ना तो वो नीचे खिसकना शुरू कर देता है। तो जब आप शीशी को उल्टा रखेंगे ना तो जो पूरा मटकी का शेप है वही एग्जैक्ट बना रहेगा। अब जहाँ जहाँ भी थोड़े से स्क्रैचेस आपको दिख रहे हैं, चटका हुआ दिख रहा है, तो वॉल पुट्टी के पेस्ट से उसको आपको पूरा स्मूथ कर देना है। अब बारी है ऊपर का जो है पूरा कंप्लीट करने की। तो आपको वॉल पुट्टी का डो लेना है और कुछ इस तरह का ऊपर उठा हुआ शेप देना है अपने जो है उंगलियों की हेल्प से। जैसे कि जब एक कोई कलश होता है तो कलश के ऊपर क्या रखते हैं हम, नारियल, क्योंकि पूजा में बहुत ही अहम चीज़ होती है कलश, जिसकी हम स्थापना सबसे पहले करते हैं। और जब ये पूरा शेप नारियल की तरह बन के तैयार हो जाए तो किसी भी नुकीली चीज़ से आपको इस तरह से करना है, जो कि नारियल की जटाएं होती हैं वो बनी हुई दिखनी चाहिए। और हल्का सा जब ये सूख जाएगा ना, उसके बाद आप इसको करेंगे तो ये बहुत ही अच्छे फिनिशिंग के साथ आपका नारियल बनके तैयार हो जाएगा। अब मटकी के ऊपर पतला सा एक कॉयल चिपका देंगे, जिसके ऊपर हम डिज़ाइन देंगे, जिससे फ्रूटी पीते हैं, जो प्लास्टिक का पाइप होता है उसका एक साइज़ जो होता है ना, इस तरह की डिज़ाइन आती है।
तो वही आप इस तरह प्रेस करेंगे तो मटकी के ऊपर बहुत ही अच्छी नक्काशी भी देखने को मिलेगी आपको और बहुत ही आसान तरीके से ये बन के तैयार भी हो जाएगी। अगर आपको ये डिज़ाइन करनी है तो पाइप का दूसरा साइड कर लीजिए और अगर सर्कल करने हैं तो दूसरा साइड कर लीजिए पाइप से। अब नारियल जो बनाया था उसके नीचे भी एक पतला सा कॉयल लगाएंगे क्योंकि हमारा जो शीशी का ढक्कन है वो दिख रहा है और हाथ से दबा के इसको एकदम फ्लैट कर देंगे फिनिशिंग के साथ। अब जैसे ही ये सूखता है उससे पहले आपको चाहिए होगा कार्डबोर्ड। अब जितने बड़े कलश हैं उससे थोड़ा सा बड़ा ही हमें सर्कल चाहिए होगा क्योंकि उसी के ऊपर हम अपने इन कलश को रखेंगे और आम की जो पत्ती होती है उनको भी इसमें सजाएंगे। तो इसको कट करने के बाद रख लेते हैं और तैयारी करते हैं आम की पत्ती को बनाने की। तो इसको क्या है कि आप अपने हथेली पे, उंगली पे या किसी भी चीज़ पे रख के छोटे-छोटे से पहले पत्तियों के डिज़ाइन बना लीजिए और कोई भी धारदार चीज़ से जो पत्तियों की डिज़ाइन होती है ना वो आप उस पर ऐसे करके बना लीजिएगा। सबसे ज़्यादा आपको ध्यान क्या देना है कि आपको ये जो पत्तियां हैं ना ये आपको एकदम फ्लैट नहीं चाहिए, आपको चाहिए है मुड़ी हुई, जिस तरह से कलश के ऊपर रखी जाती हैं। तो कोई आपके पास कटोरा है, ऐसा बर्तन है जिसकी किनारी चौड़ी हो, जैसे कि मैंने इसका यूज़ किया हुआ है। सारी पत्तियों को मैंने बनाने के बाद इसके ऊपर लटका के ऐसे रख दिया है। तो जब ये सूखेंगी ना तो ये पत्तियों का जो शेप है ना वो मुड़ा हुआ ही हमें मिल जाएगा। जैसे कि मैंने देखिए चारों तरफ इसी तरह से पत्तियों को रख दिया है। और वीडियो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ ईमानदारी से लाइक ज़रूर करना और कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्णा या राधे राधे तो अवश्य ही लिखिएगा, क्योंकि यही हैं दो नाम जो लगाते हैं हमारी नैया हमेशा पार। अब ये जो आप नीचे कार्डबोर्ड देख रहे हैं ना, इसको पहले कवर कर लेना है आपको किसी भी टेप से। टेप से कवर करने के बाद आपको वॉल पुट्टी पूरी इसके ऊपर ऐसे इस तरह से फैला देनी है और कुछ नहीं करना है, सिर्फ हाथों से ही थोड़ा थोड़ा सा प्रेस करेंगे ना ये पूरा स्मूथली फैल जाएगा। और फिर इस कलश को इसके ऊपर आपको चिपका देना है। अब बारी है जो नारियल रखा हुआ है उसके ऊपर आम की पत्तियों को रखने की। तो देखिए हमारी ये पत्तियां सूख चुकी हैं। तो वॉल पुट्टी का ही आपको गाढ़ा सा पेस्ट लगाना है और अपनी पत्तियों को चारों तरफ इसी तरह से चिपका देना है। और ये पत्तियां सिर्फ कलश में ही नहीं चिपकानी है, आप नीचे ये जो कार्डबोर्ड का शेप हमने बना के रखा हुआ है इस प्लेट में भी आपको चिपकानी है। बस ये है कि पत्तियां ऊपर वाली नीचे की तरफ मुड़ी होंगी और नीचे वाली जो होंगी वो ऊपर की तरफ मुड़ी होंगी। अब सारा हमारा देखिए कंप्लीट हो गया है। अब बारी है फाइनल इसको और भी अच्छा टच देने की, कलर की। तो नारियल हमारा तो ब्राउन ही होता है, तो उसको चलिए पहले ब्राउन कलर से पेंट कर देते हैं।
और ये जो पत्तियाँ हैं इनको ना मैंने दो शेड में किया हुआ है। जैसे कलश वाली जो पत्तियाँ हैं उनको मैंने लाइट ग्रीन दिया हुआ है और जो सबसे नीचे वाली होंगी उनको डार्क ग्रीन दिया हुआ है। और अपने कलश को हमने पेंट किया है रेड कलर से। तो देखिए कलर चूज़ आप अपने अकॉर्डिंग कर लीजिएगा, जो कलर जहाँ पे आपको ज़्यादा अच्छा लगे आप उसको ही चूज़ करना, जिससे कि आपके हिसाब से आपकी जन्माष्टमी की सजावट हो जाएगी। जैसे कि मैंने अलग-अलग कलर को अलग-अलग तरह से चूज़ किया है, जिससे कि ये जन्माष्टमी में बहुत ही कलरफुल दिखेगा। और जो भी कलश होते हैं अगर आप मार्केट से भी लाते हैं ना तो उसमें भी मल्टी कलर ही चूज़ होते हैं उसको सजाने के लिए, जिससे कि वो देखने में बहुत ही प्यारे प्यारे लगते हैं। तो अभी आप देख रहे हैं ना, ये लग रही है ना आपकी एकदम पूजा की मटकी। अब हम क्या है कि इसको देखिए पूरा अच्छे से कलर हो चुका है और भी ये ड्राई भी हो चुका है। अब क्या करना है कि इसमें हमें थोड़े-थोड़े से शेड देने हैं। तो जो ब्लू कलर किया है इसमें हम हल्के हाथ से, हल्के ब्रश से गोल्डन कलर का टच देंगे, क्योंकि हर एक मटकी में आपने देखा होगा गोल्डन कलर की नक्काशी तो होती ही है। तो ये हमारा कंप्लीट हो गया है। अब आप देख रहे होंगे कि इसमें नीचे जो पत्तियां डार्क कलर की हैं, तो जितनी भी पत्तियां होती हैं ना वो भाई कुदरत की देन होती है, वो एग्जैक्ट एक ही कलर में तो होती नहीं है। तो जो डार्क कलर की थी उनमें मैंने लाइट ग्रीन कलर का शेड दे दिया। अब बारी है छोटे-छोटे से कांच के ये मिरर लगाने की। तो जो मटकी है उस मटकी के चारों तरफ ये मिरर हम लगा के चिपका देंगे। तो Janmashtami special हमारा जो पूजा का कलश है वो बनके तैयार हो चुका है। अब आप इसको जहाँ भी रखना चाहें वहाँ रख सकते हैं। और सबसे ख़ास बात इसकी ये है कि ये सिर्फ ना कि जन्माष्टमी में काम आएगा, ये आपको आगे नवरात्रि डेकोरेशन में भी काम आएगा, गणपति डेकोरेशन में भी काम आएगा, दिवाली में भी आएगा। यानी कि हमारे सनातन धर्म में जितने भी पूजा पाठ के काम होते हैं ना, कलश के बिना तो वो पूरे होते ही नहीं हैं। तो अब आपका जो है फीडबैक मुझे चाहिए कि आपको ये क्राफ्ट कैसा लगा है, क्योंकि देखिए मेरी कोशिश क्या रहती है ना कि हर बार कुछ नया बनाया जाए, क्योंकि जन्माष्टमी की तैयारी हम हर साल करते हैं। अब एक ही सी चीज़ अगर हर बार बनाते रहेंगे तो फिर मज़ा नहीं आता ना। कुछ नया नया बनाएंगे, अच्छा अच्छा बनाएंगे, तो एक जो उत्साह और उमंग होती है वो और भी ज़्यादा हमारी बढ़ जाती है। तो ये रहे हमारे पूजा के दो कलश, जिसको आप अपने जो है लड्डू गोपाल के पास रख सकते हैं, माता यशोदा की जो पूजा स्थल होगा, रसोई घर होगी, या जो आपने तुलसी का घेरा बनाया होगा वहाँ रख सकते हैं। या जब आप नंद भवन बनाएंगे तो नंद भवन के अंदर जाते समय जो रास्ता होगा इनको आप वहाँ भी रख सकते हैं। Thanks for watching this video. Please like, share and subscribe my channel for more videos.